जैसे हम शेयर्स के केस में बनाते थे। यहां पर देखो कितने, दस हजार, एप्लीकेशन कितनी आई बीस हजार, तो क्या बनेगी Pro rata table. और Pro rata table बनाना बहुत इजी है, कैसे, आइए आगे वाले आ, स्लाइड में हम बनाते हैं। देखो जी यहां बना लेते हैं, कहाँ गया यार सेप, ये रहा, कुछ इस तरीके से बनेगी। देखो कैसे बनेगी, देखना अच्छे से, दो लाइनें खींचनी है ऐसे बस, आप बिल्कुल इजी है। जैसा शेयर्स में करते थे वैसा का वैसा सेम करेंगे, कोई ज्यादा चेंज नहीं है। सबसे फर्स्ट कॉलम, कितने कॉलम बनेंगे कुछ आइडिया नहीं है, बस बनाओ। सबसे फर्स्ट कॉलम debenture इशू कितने करना चाहते हैं, debenture इशू कितने करना चाहते हो वो बता दो भाई। टोटल debenture इशू करना चाहते हैं दस हजार, ओके जी टेन थाउजेंड। एप्लीकेशन कितनी रिसीव्ड हुई, एप्लीकेशन रिसीव्ड कितनी एप्लीकेशन आई, कितनी आई एप्लीकेशन बताओ। एप्लीकेशन आई बीस हजार, ट्वेंटी थाउजेंड debenture के लिए, लेकिन हमको यहाँ ट्वेंटी नहीं लिखना। एप्लीकेशन ट्वेंटी जो आई उसका हमने सेटलमेंट कैसे किया, एक फाइव थाउजेंड एप्लीकेशन, एक एट थाउजेंड, एक सेवन थाउजेंड, और इन सब की टोटल मिला के कितनी हो रही है ट्वेंटी। तो हमको भी टुकड़ों में लिखना है क्योंकि सबका सेटलमेंट हमने अलग अलग किया है। तो भैया एक तो आई फाइव थाउजेंड, एक आई एट थाउजेंड, एक एप्लीकेशन सेवन थाउजेंड, तीन कैटेगरी की एप्लीकेशन आई और इन तीनों की टोटल कितनी हो गई ट्वेंटी थाउजेंड। एप्लीकेशन के साथ में क्या आएगा, कोई भी ऐसे अप्लाई कर सकता है क्या मन मर्जी में, ऐसे अप्लाई कर सकता हूं क्या किसी की कंपनी के debenture को खरीदने के लिए या शेयर्स को खरीदने के लिए? नहीं, एप्लीकेशन के साथ में एप्लीकेशन मनी जमा करानी पड़ती है। तो जिन्होंने पांच हजार debenture मांगे होंगे उन्होंने उसके साथ में क्या जमा कराया होगा, एप्लीकेशन मनी। एप्लीकेशन मनी कितना कराया होगा, फाइव थाउजेंड debenture जिसको चाहिए उसने अप्लाई करते टाइम एप्लीकेशन मनी कितना जमा कराया होगा, ये रहा एप्लीकेशन मनी कितना है थ्री रुपीज, तो तीन रुपए जमा कराए होंगे उसने, हाँ जी। तो फाइव थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय थ्री कितना हो गया पंद्रह हजार।
पांच हजार debenture चाहिए तो एप्लीकेशन के साथ में पंद्रह हजार रुपए जमा करा दिए बैंक के अकाउंट के अंदर, उस कंपनी के अकाउंट के अंदर। ओके, इन्होंने कितने जमा कराए होंगे? Eight thousand multiply by three, twenty four thousand. इन्होंने कितने कराए होंगे? Seven thousand multiply by three, इक्कीस हजार। टोटल कितने जमा कराए होंगे? इन सब की टोटल कितनी आएगी? Twenty thousand multiply by three, साठ हजार। और क्या, यहां तक तो हो गया, ठीक है। अब भैया इनको debenture दिए कितने, debenture दिए कितने, debenture इशू, debenture इशू कितने किए? जिन्होंने फाइव थाउजेंड debenture मांगे थे और पंद्रह हजार रुपए जमा करा दिए एप्लीकेशन के, बाकी के पैसे वो अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल पे देगा, एप्लीकेशन के तो दे दिए उसने। क्या हमने इसको फाइव थाउजेंड debenture दिए? नहीं, हमने तो इसकी एप्लीकेशन को ही क्या कर दिया, रिजेक्ट। इसको debenture दिए जीरो, तो इसको debenture इशू नहीं करें, debenture इशू किए ही नहीं। जब इस बंदे को debenture इशू हमने किए ही नहीं, जब इस बंदे को हमने debenture इशू किए ही नहीं, क्या वास्तव में इसकी एप्लीकेशन मनी बनेगी? अगला कॉलम वही है, एक्चुअल एप्लीकेशन मनी का, एक्चुअल एप्लीकेशन मनी। इसने पंद्रह हजार जमा जरूर कराए, पांच हजार debenture इसको लगा मुझे पांच हजार मिल जाएंगे तो तीन रुपए के हिसाब से पंद्रह हजार जमा करा दिए, लेकिन वास्तव में हमने इसको debenture दिए ही नहीं। जब debenture दिए ही नहीं तो क्या वास्तव में इसकी एक्चुअल एप्लीकेशन मनी बनती है? नहीं। तो जो इसने पंद्रह हजार रुपए जमा कराए थे, क्या वो हम हमारे पास में रख सकते हैं? उस केस में जब हम उसको debenture नहीं दे रखे, जब debenture ही नहीं दे रखे तो भैया बोलेगा ना पंद्रह हजार निकालो यार मेरे वापस, debenture तो तुम दे नहीं रहे। तो इसका जो ये पैसा हो गया इसको हम क्या बोलते हैं? एक्सेस। कितना? फिफ्टीन थाउजेंड पूरा का पूरा, इसको एक्सेस बोलते हैं, एक्सेस मनी हो गई। इसको क्या बोलते हैं? Excess money. तो एक्सेस मनी कितनी हो गई? पंद्रह हजार, फिफ्टीन थाउजेंड। ओके, अब एक्सेस मनी का क्या करेंगे? मजे करो एक्सेस मनी के, नहीं, उसको वापस देने होंगे। तो जब वापस देने होंगे ना तो उसको बोलते हैं रिफंड। क्या बोलते हैं? रिफंड। तो ये हम उसको क्या कर देंगे? रिफंड कर देंगे। तो एक दो कॉलम और बना देता हूं, क्या पता काम आ जाए। क्या काम आएंगे अभी आपको पता भी चल जाएगा। रिफंड, इससे ना अलॉटमेंट लेना है ना फर्स्ट कॉल लेना है, पूरे के पूरे पंद्रह हजार रिफंड। अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल क्यों नहीं लेना है? क्योंकि इसको debenture दिए ही नहीं, तो काहे का उसका पैसा लौटाओ वापस। बोलो यहां तक कोई प्रॉब्लम? थम्स अप भेजो वरना फटाफट।
जल्दी करो थोड़ा। ओके ओके थैंक यू। अब देखो आगे इसका क्या हुआ, देखो इसका 8000 debenture है, हाँ जी 8000 debenture है नहीं, इसने 8000 debenture के लिए अप्लाई किया, इसको लगा मुझे 8000 debenture मिल जाएंगे, और 3 रुपए के हिसाब से इसने एप्लीकेशन मनी कितनी जमा करा दी, 24,000 रुपए। जबकि इसको debenture इशू कितने किए, इसको debenture दिए कितने, 8000 के लिए अप्लाई किया था इसने, और इसको debenture दिए कितने, ओनली 4000। तो ये जो अपनी एप्लीकेशन मनी जमा कराएगा वो 8000 के हिसाब से कराएगा या 4000? 4000 के हिसाब से कराएगा ना। तो इसने पहले 8000 के हिसाब से एप्लीकेशन मनी क्यों जमा करा दी, क्योंकि उस टाइम इसको लगा मुझे 8000 debenture मिलेंगे। अच्छा जी, तो इसको इशू कर रहे हैं 4000, 4000 debenture. तो debenture इशू कर रहे हैं 4000, तो इसकी एक्चुअल में एप्लीकेशन मनी 8000 के हिसाब से बनेगी या 4000 के हिसाब से? कॉमन सेंस है ना, जितने debenture दे रहे हैं उसके हिसाब से एप्लीकेशन मनी बनेगी। तो debenture दे रहे हैं 4000, तो 4000 के हिसाब से बनेगी। ये हो जाएगा 4000 मल्टीप्लाई बाय 3, तो कितना हो गया 12000। भाई साहब ने पैसे कितने जमा करा दिए, 24,000 एप्लीकेशन की, जबकि उसको कराने कितने थे, केवल 12,000। तो उसने कितने ज्यादा जमा करा दिए, 24,000 करवाने थे, आ, करवा दिए, 12 ही करवाने थे, तो एक्सेस कितना हो गया 12,000। 24,000 जमा कराए लेकिन debenture 4,000 ही दे रहे हैं, तो एप्लीकेशन के केवल 12,000 रुपीज ही बनते हैं। तो 24 में से 12 तो बनते हैं, 12 जो एक्सेस हो गए वो क्या करना है, वो अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा होता है तो रिफंड करना होता है, वापस दे दो उसको। बट कुछ लोग क्या करते हैं, उसको रिफंड नहीं करते, वो बोल रहे हैं भैया अभी 4000 से debenture जो इशू किए हैं इसके ऊपर अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल आनी तो बाकी है ना, अलॉटमेंट के कितने रुपए लेने बाकी हैं? चार रुपए। फर्स्ट कॉल के कितने? तीन रुपए। तो उसमें एडजस्ट कर दो इसको, जो बारह हजार एक्सेस आए हैं। अभी अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल की डेट नहीं आई है, ये जो Pro rata table बनती है एप्लीकेशन की डेट पे बनती है, तो अभी डेट आई तो नहीं है, लेकिन पहले से ही एडजस्ट कर लो उसके अंदर। हमेशा याद रखना ये जो टेबल बनती है कब बनती है? एप्लीकेशन की डेट। अलॉटमेंट दो महीने बाद मांगेंगे, फर्स्ट कॉल हो सकता है तीन महीने बाद मांगे, बट अगर आपके पास में कोई पैसा ज्यादा है तो उसको एडजस्ट आप यहां कर सकते हो रिफंड ना करके। अब जिन लोगों ने आठ हजार debenture मांगे थे हमने उनको दिए कितने? चार हजार। तो इनकी एप्लीकेशन किसके हिसाब से बनी? फोर थाउजेंड के हिसाब से। अब जब भी हम फ्यूचर में, अभी तो नहीं, फ्यूचर में अलॉटमेंट मांगेंगे तो किसके हिसाब से मांगेंगे? चार हजार। जितने debenture इशू किए उस पर ही अलॉटमेंट आएगा, उस पर ही फर्स्ट कॉल आएगी। बिल्कुल सही बात है। तो चार हजार पर, फोर थाउजेंड पर हम इनसे क्या मांगेंगे? अलॉटमेंट। कितना? चार रुपए। तो चार हजार पर अलॉटमेंट कितना होता है इसका देखो, फोर थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय फोर कितना होता है? ट्वेल्व थाउजेंड। और हमारे पास वास्तव में एक्सेस में पड़े कितने हैं? बारह। वो बारह के बारह हमने कहां डाल दिए? अलॉटमेंट में। तो अब यहां कितने बच गए? जीरो। बारह ही ज्यादा आए थे, बारह के बारह हमने अलॉटमेंट में डाल दिए पहले से, अभी अलॉटमेंट ड्यू नहीं हुआ है। तो सर अब फर्स्ट कॉल में डाल सकते हैं क्या? नहीं डाल सकते ना। क्यों नहीं डाल सकते? बारह ही थे, बारह के बारह अलॉटमेंट में डाल दिए। तो इन लोगों की चार हजार debenture पर एप्लीकेशन भी आ गई, अलॉटमेंट भी आ गया पूरा। अब इनसे फर्स्ट कॉल जब भी होगा तब मांगेंगे, अभी हमारे पास है नहीं, तो लेस हो गया। अभी एक बार ये कहानी वापस रिपीट होने वाली है, तो समझना, यहां देखना, सेवन थाउजेंड debenture के लिए अप्लाई किया इन लोगों ने, एप्लीकेशन मनी तीन रुपए के हिसाब से इक्कीस हजार रुपए जमा करा दिए, जबकि हमने इनको debenture दिए कितने? हमने इनको जिन्होंने सेवन थाउजेंड के लिए अप्लाई किया था इनको हमने ओनली सिक्स थाउजेंड debenture इशू किए, छह हजार debenture इशू किए। अप्लाई किया था सात हजार के लिए, इशू किए इनको छह हजार। तो भैया ये पागल थोड़ी है तो सात हजार के हिसाब से तीन रुपए जमा करा देंगे एप्लीकेशन के, छह हजार के हिसाब से जमा कराएंगे। तो सिक्स थाउजेंड के हिसाब से एक्चुअल एप्लीकेशन मनी तीन रुपए के हिसाब से कितनी होती है? अठारह हजार। इन्होंने जमा करा दिए एप्लीकेशन के इक्कीस, जबकि इनके एप्लीकेशन के होते हैं एक्चुअल में अठारह, तो इन्होंने कितने ज्यादा जमा कराए? तो twenty one thousand minus eighteen thousand, कितने ज्यादा जमा करा दिए? तीन हजार। अब तीन हजार को क्या रिफंड करें? नहीं, इसको आप क्या कर लो, एडजस्ट कर लो। कहां पर? एप्ली अलॉटमेंट में और फर्स्ट कॉल में, पहले से ही एडवांस में। इनसे हम अलॉटमेंट मांगेंगे कितना? सात हजार debenture के हिसाब से नहीं, हमने इनको इशू कितने किए हैं? सिक्स थाउजेंड। तो छह हजार के हिसाब से अलॉटमेंट कितना है? चार रुपए। तो सिक्स थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय फोर कितना होता है? चौबीस हजार रुपए होता है। कितना होता है? चौबीस हजार रुपए। सिक्स थाउजेंड अलॉटमेंट के चार रुपए, चौबीस हजार। हमारे पास चौबीस है ही नहीं, हमारे पास तो केवल कितने हैं? तीन हजार है। तो तीन हजार को हम इधर ट्रांसफर कर देंगे अलॉटमेंट, जबकि अलॉटमेंट बनता चौबीस है। तो बाकी का क्या हुआ? तीन हजार तो अभी आ गए, बाकी कितना बच गया? इक्कीस हजार। वो कब मांगेंगे? जब अलॉटमेंट की डेट आएगी तब, अभी आई थोड़ी है, ये तो एडवांस में जो है वो पहले से एडजस्ट कर रहे हैं। लास्ट में आपको एक्सेस के कॉलम को छोड़कर बाकी सबकी टोटल कर लेनी है, एक्सेस के कॉलम की टोटल नहीं करनी है। तो यहां पर मैं एक आपको चीज समझा सकता हूं। यहां की टोटल हो रही है टेन थाउजेंड, यहां की टोटल हो रही है थर्टी थाउजेंड। एक्सेस की टोटल की कॉलम नहीं, कॉलम की टोटल नहीं करनी है। यहां की टोटल हो रही है फिफ्टीन थाउजेंड डैश फिफ्टीन थाउजेंड। अब हिसाब कैसे कर सकते हैं भैया? टोटल जो है ना एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड जो हुई थी वो हुई थी सिक्सटी थाउजेंड। उस साठ में से हमने तीस हजार तो एप्लीकेशन में डाल दिए, साठ में से पंद्रह हजार हमने अलॉटमेंट में डाल दिए, साठ में से हमने पंद्रह हजार रिफंड कर लिए। देखो कितना हो गया, तीस एप्लीकेशन के, पंद्रह अलॉटमेंट में डाल दिए, पैंतालीस, पंद्रह रिफंड कर दिए, हो गए साठ। साठ ही आए थे, साठ का ये पूरा हिसाब। <coughs> सॉरी, <coughs> थम्स अप भेजो। तो इसकी Journal एंट्री कराना सिखा देता हूं, फिर मैं आपको होमवर्क भेज दूंगा। जो यहां पर सेव नहीं हो पाया ना वो मैं आपको होमवर्क भेज दूंगा, अभी भेज दूंगा हाथों हाथ ही। ऐसे बनाते हैं pro rata table. Okay Savita Kumari, thank you. Okay Gajendra, चलिए इसकी Journal एंट्री बनाना सीखते हैं। संजय ठीक है? ओके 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 बच्चों, चलो thank you. अब Journal एंट्री बनाते टाइम चीजें ध्यान रखना। मैं यहाँ पहले फॉर्मेट बना देता हूं Journal का। तो Journal का फॉर्मेट कुछ इस तरीके से बनता है।
यहां आ जाएगा सबसे पहले डेट, या पर्टिकुलर आता है बहुत बड़ा, फिर उसके पास में एलएफ, फिर डेबिट और credit. Journal, date, particulars, debit और credit. Entry number first, application वाली। एप्लीकेशन में बैंक पहले आएगा, कल एंट्री करवाई थी याद है, तो बैंक अकाउंट डेबिट टू कितने परसेंट वाले debenture है ये, इंटरेस्ट की रेट क्या है, ये इंटरेस्ट की रेट होती है, ब्याज की दर जो debenture के साथ में लिखी होती है ट्वेल्व परसेंट। तो यहां लिख देंगे to twelve percent debenture application account. कितना एप्लीकेशन टोटल कितनी आई थी, हम भले ही debenture दस हजार इशू कर रहे हैं, एप्लीकेशन कितनी आई थी लोगों को पता नहीं था ना, तो लोगों ने तो ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज जमा करा दिए तीन रुपए के हिसाब से, कितने आ गए सिक्सटी थाउजेंड रुपीज। और वास्तव में साठ हजार रुपए ही तो आए थे, अभी मैंने आपको थोड़ा सा उसका कैलकुलेशन बताया था। यहां लिख देंगे एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड। ये देखिए बच्चा, साठ ही तो आए थे टोटल, बीस हजार पे तीन रुपए साठ। हाँ जी। सेकंड, ये एप्लीकेशन मनी कहां ट्रांसफर करना है, कैपिटल में। Twelve percent debenture application account debit to twelve percent debenture account. Debenture में मैंने क्या बोला था, फेस वैल्यू आती है, एप्लीकेशन पे फेस वैल्यू कितनी है, ये रही तीन रुपए। और कितने debenture पर, टेन थाउजेंड ही तो इशू कर रहे हैं, बाकी का पैसा तो अलॉटमेंट में डाला है, कुछ रिफंड किया है। तो यहां आएगा टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई बाय थ्री। हाँ, ये एप्लीकेशन जितने से क्रेडिट है उतने से क्या हो जाएगी डेबिट।
हाँ वो तो सही है, लेकिन यहां कितना आएगा, ten thousand multiply by three, तीस हजार रुपए तो आएंगे debenture में एप्लीकेशन पर। दस हजार debenture इशू कर रहे हैं, तीन रुपए पर debenture, तो तीस ही आने चाहिए। यही तो बताया था मैंने, देखो ये थर्टी थाउजेंड आने चाहिए, आ साठ गए हैं लेकिन आने तो थर्टी चाहिए ना एप्लीकेशन पर। यस, तो बाकी के जो ज्यादा आए उनका क्या किया, पंद्रह अलॉटमेंट में डाल दिए, पंद्रह रिफंड कर दिए। जो रिफंड कर देते हैं ना उसका तो हम कर देंगे टू बैंक, क्योंकि पैसा गया, जब पैसा आया तो बैंक अकाउंट डेबिट हुआ, जाएगा तो क्रेडिट, एसेट वाला रूल लग रहा है, ओके। बाकी के पंद्रह हजार का क्या किया, उसको हमने अलॉटमेंट में डाल दिया, twelve percent debenture allotment account, कितना डाला, पंद्रह हजार। अलॉटमेंट में डाला वो तो ठीक है, लेकिन अलॉटमेंट को क्रेडिट क्यों किया, अलॉटमेंट को क्रेडिट क्यों किया? क्योंकि अलॉटमेंट का पैसा एप्लीकेशन पे आ गया है, तो ये हमारे लिए लायबिलिटी है। अलॉटमेंट तो दो महीने बाद मांगेंगे, पैसा पहले एडवांस में आ गया, और कोई चीज हमें एडवांस में मिल जाती है तो वो हमारे लिए लायबिलिटी होती है, और जब भी न्यू लायबिलिटी जनरेट होती है तो हम उसको क्रेडिट करते हैं। ये मैंने कल रूल बताए थे आपको, मॉडर्न रूल, इसलिए मैंने इसको क्रेडिट कर दिया। अब देखिए हो गया पूरा सिक्सटी का हिसाब, साठ आए थे, तीस एक्चुअल में बनते थे, पंद्रह अलॉटमेंट में डाल दिए एडवांस वाले और पंद्रह रिफंड कर दिए। और यहां लिख देंगे हम narration, application money transfer to their respective account. Application money को उनके रेस्पेक्टिव अकाउंट के अंदर क्या कर दिया, ट्रांसफर कर दिया। बताइए ये एप्लीकेशन की एंट्री भी है, बताओ फिर आगे बढ़े, अलॉटमेंट की करवाता हूं फिर। ओके, थर्ड, सबसे पहले अलॉटमेंट ड्यू होगा।
सबसे पहले अलॉटमेंट ड्यू होगा, तो अलॉटमेंट ड्यू की एंट्री करते देखो क्या होगा। अलॉटमेंट ड्यू में बैंक वाली पहले नहीं होती, एप्लीकेशन में बैंक वाली एंट्री पहले होती है, अलॉटमेंट ड्यू में तो ड्यू वाली एंट्री पहले होगी। तो हम कर देंगे 12% debenture allotment account debit to 12% debenture account. कितना अमाउंट? सिंपल है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। 10,000 मल्टीप्लाई बाय 4, कितना मांगेंगे अलॉटमेंट पे? 10,000 debenture पे 4 रुपए, 10,000 मल्टीप्लाई बाय 4, ना डिस्काउंट है ना प्रीमियम है, एट पार वाला क्वेश्चन है, बस प्रो रेटा अलॉटमेंट टेबल बन गई क्योंकि ओवर सब्सक्रिप्शन था। यहां क्या लिख देंगे? अलॉटमेंट ड्यू। आगे आगे भी आएगा, देखो बैंक वाली एंट्री कर लेते हैं, fourth number, bank account debit to 12% debenture allotment account credit. ये जो अलॉटमेंट डेबिट था ये क्रेडिट हो जाएगा, लेकिन यहां एक चीज का ध्यान रखना, अलॉटमेंट पे कितने आने हैं? 40,000 रुपए। हाँ बिल्कुल आने हैं 40,000 रुपए, बट कुछ पैसा तो पहले आ गया था। ये देखो, ये अलॉटमेंट में एडवांस में, ये एप्लीकेशन के दिन बनाई थी टेबल, तो अलॉटमेंट में एडवांस में कितना आ गया था? 15,000। टोटल अलॉटमेंट होता 40 है, उसमें तो 15 तो लोगों ने पहले ही दे दिए, तो बार बार थोड़ी देंगे, टाइम पास थोड़ी कर रहे हैं कि बार 15 पहले दे दिए 15 और ले लो, ऐसे थोड़ी होगा। 40 टोटल होते हैं, 15 पहले दे दिए तो बाकी का पैसा आ जाएगा कितना? 25,000। और यहां हम लिख देंगे अलॉटमेंट मनी रिसीव्ड। बस यहां एक प्रॉब्लम हो गई है, मैं बोलता हूं यहां पर वैसे कि भैया ये देखो इधर एप्लीकेशन जितने से क्रेडिट उतने से डेबिट, तो अलॉटमेंट भी जितने से डेबिट हो रहा है, डेबिट कितने से हो रहा है? 40 से, तो क्रेडिट भी कितने से होना चाहिए? ये देखो अलॉटमेंट डेबिट 40 से, तो क्रेडिट भी तो 40 से होना चाहिए। तो हाँ जी 40 से ही हुआ है क्रेडिट। बताऊं कैसे? ये देखो यहाँ अलॉटमेंट डेबिट कितने से हुआ है? 40 से। यहाँ क्रेडिट कितने से हो गया अलॉटमेंट? 25 से। एक अलॉटमेंट हमने यहां क्रेडिट कर दिया, ये देखो यहां देखो कितने से? 15 से। तो अलॉटमेंट टोटल क्रेडिट कितना हुआ? 15 और 25 40, डेबिट भी कितने से? 40, तो हो गया।
बताओ। तो लास्ट फाइनल कॉल वाली एंट्री करा देता हूं, फर्स्ट कॉल वाली, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल। बताइए, दो एंट्री बची बस। थैंक यू। हाँ जी, एंट्री नंबर फिफ्थ ड्यू होगी पहले, तो 12% debenture first and final दोनों कॉल साथ में ही, account debit to 12% debenture. Yes, कितना देखो सीधा 10,000 पे कितना, 3 रुपीज, और क्या, 10,000 मल्टीप्लाई बाय 3, 30,000। यहां लिख देंगे first and final call due. Six number entry, bank account debit to 12% debenture first and final call account. कितने आने थे? 30,000 ड्यू किए। पहले कितने आए देखो टेबल में, फर्स्ट कॉल में पहले कुछ आया नथी, नको, नहीं, ना, नहीं आया, तो नहीं आया तो पहले जीरो आया, तो पूरे के पूरे पैसे अब आएंगे।